प्रेंट्स आपका अपने चानल पर बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों इस वीडियो में हम यूपीटेट से रिलेटेट थोले सी बात करेंगे कि जो यूपीटेट पास करने वाले होते हैं वो आखिर कौन सा काम नहीं करते हैं और कैसे लोग ही यूपीटेट पास होंग यह आपके लिए बहुत ज्यादा है अगर यह सब कुछ आप कर रहे हैं तो अभी करना बंद कर दीजिए जब यूपीटेट पास हो जाए फिर यही पूरा दिन करिएगा ठीक है चलिए नंबर एक पी अगर मैं बात करो दोस्तों नंबर एक की बात है आपको ओवर पहली बात कि आपको यह नहीं समझना है कि यूपीटेट का एक्जाम जो है बहुत हलवा है आप यूपीटेट बहुत आसानी से पास कर जाएंगे नहीं आपको देखना है कि हां यह आपका एक्जाम है आपको इसमें मेहनत करनी है इसका स्लेवर कवर करना है इसकी प्रैक् टेट कैसे पास करें ऐसे वीडियो आपको भर-भर के मिलने वाले हैं और आप अपने आपको थोड़ा भी over smart समझते हैं क्योंको देखिए जिस एज में आप teaching exam की तयारी करते हो आपकी age कम नहीं होती है आप अपने आपको बहुत over smart समझते हो कि यारे सामने वाला हमें क्या पढ़ाएगा मैं खुदी इतना वो हूँ तो यह सब कुछ करना बंद कर दीजे आपका अगर एम यूपी टेट है तो कोई किताबे उठा लीजे या किसी की चैनल को पकड़ लीजे उसने इतने सालों से वो पढ़ार होगा उसे पिछले वीडियो पंडी जी आ चुके है ऐसे वीडियो आपको नहीं देखने अगर ऐसे वीडियो आप देखोगे तो एक दिन ऐसा होगा कि आपके सामने नोटिफिकेसन आ जाएगा और आपकी तयारी बिल्कुल जीरो होगी और नोटिफिकेसन के बाद फिर आपके पास इतना प्रिशर रह आप इधर उदर भटकते रहेंगे और आपकी 1% की भी तैयारी नहीं उपाएगी फिर लास्ट में वही आप जबर्दस्ती मैराथन देख देख कर के वहाँ जाएगे फिर एक नमबर से रह जाएगे 息ड़े से तियारे इस बात पर आप ध्यान लखेगा तीसरी बात अगर आप से बात करूँ कि तीसरी बात आपको कौन से नहीं करनी है नंबर तीसरी बात यह है कि आपको ये कभी नहीं सोचना है कि particularly exam में setting वाले आप से ज़्यादा number लाएंगे ये भी आपको चीज नहीं सोचनी है क्योंकि आज कल सबसे ज़्यादा यही चल रहा है सबके दिमाग में यही रहता है कि जिनकी setting होती वो आप से ज़्यादा number लिया देखिए अगर आपके हाथ में है इन लोगों को रोकना तो आप ऐसी सी सोचो ठीक है जिसका वो काम है वो तो करेगा ही करेगा भाई वो अपना काम कर रहे है आपका काम क्या है आपको मेहनत करके इनके बराबर आना है या फिर इनसे ज़्यादा ठीक है इनको रोकने का काम किसका है पुलिस का है, जो भी इनको रोकता है, काम उनका है, आपका ताम क्या है पढ़ना, अगर ये चीज़ आप अपने माइंड में ले आए, अगर आज आप ये चीज़ अपने माइंड में लाए, कम से कम चार से पास दिन आपकी पढ़ाई पूरी तरीके से स्वहा हो जाएगी औ पढ़ना बंद पर दोगे तो number 3 पर दोस्तो इस तरीके के वीडियोस बिल्कुल देखना बंद कर दीजे खीक है मतलब इस तरीके के सोचना भी बंद कर दीजे number 4 की अगर मैं बात करूँ number 4 वाली बात ये है कि number 4 आपको एक चीज बहुत अच्छे से ध्यान देना है कि हर दूसरे दिन और हर तीसरे दिन तीसरे दिन आपको अपनी तयारी का pattern नहीं बदलना है आपको ऐसे वीडियो नहीं देखने हैं कि कैसे तयारी करें कौन से किताबे पढ़ें ऐसा कुछ नहीं जो किताब आपके पास पढ़ी है पहले उसको पूरा cover कर लीजिए ठीक है चाहे यो किताब आप लेकर आए हो पहले उसको cover कर लीजिए किसी के channel से आपने कोई series देखना start की उसकी playlist बनी हुई है कोई series आपने देखनी start करी पहले उसको खतम कर लीजिए उसको खतम कर लीजिए फिर देखिए आप यूपीटेट में कितनी दूर खड़े हुए हैं कितना आपको आता है कितना नहीं आता है तो ये चीज आप बहुत करना बिल्कुल बंधी कर दीजिए बस उतना ही पढ़ करके आपका यूपीटेट के ऐख्जाम निकल जाएगा तो इस slabas के चक्कर में कभी भी आप अपनी प्रैक्टिस करना बन मत करियेगा बहुत से लोग ऐसे होते हैं, बहुत से लोगों को मैंने देखा है, बहुत से लोगों को मैंने सुना भी है, बात करते हैं, वो क्या कहते हैं, वो last में 5 दिन पहले क्या है, कहो book depot पे आ जाए, बोले मुझे previous year के एक book दे दो, इस exam की, मैं seatate की बात करता हूँ, seatate में मैंने previous year का दे दो, तो मेरे मन में आया, मैंने उससे पूर दिया कि अभी previous year नहीं लगाया, बोले नहीं मैं तो अपना slabas cover कर रहा था, अभी तक यार मैंने previous year नहीं लगाया, मेरा इस date को exam, आप देखो आप, ये गलती आप कभी मत करना, बेसक आप एक दिन slabas की की चीज़े पढ आया था, 2017 का ही paper दे दिया था, बहुत से लोगों ने उसका विरोध किया, 2017 का paper इसको हटाओ, ये वो कुछ हुआ, कुछ नहीं हुआ, जो previous year पढ़के आया था, वो बढ़िया पास हो गया, और जो ऐसी बाते बनाता रहा, वो बस ऐसी बाते बनाता रहा, उनका हो गया नु बस सरल तरीका बता दे कि पास दिन में सो करके कैसे यूपी टेट पास कर जाएंगे, फिर आप लोग इतना उसके पीछे भागोगे, इतना उसके पीछे भागोगे, कि कुछ पूछने को नहीं, अब मैं भी ऐसे वीडियो बनाओंगा, थमनेल में ऐसे लिखा करूँगा, बिना पढ़े यूपी टेट कैसे करे पास, ऐसे लिखूँगा, बिना पढ़े यूपी टेट कैसे करे पास, रजाई में घुसे रहते हुए भी कैसे करे यूपी टेट पास, ऐसे वीडियो मैं भी बनाओंगा, पढ़ाई तो कराओंगा, ये कराओंगा, साथ में जादा आ गए लोगों को जो मेहनत कर रहे थे उनके 802 नंबर ऐसे इसे लोग पोस्ट कर रहे हैं कि भाई जो मेहनत कर रहे थे उनके 802 नंबर ही आ है सेटिंग वाले के 110 आ है 20 ऐसा कुछ नहीं है सेटिंग वालों का तो कुछ भी नहीं पता है जिन्होंने रेगुलर मेहनत क नोटिफिकेशन आएगा, कब नहीं आएगा, इन चीजों से थोड़ा सा दूर हड़िए, मैं अपने चानल पर आपको NCRT कवर करा रहा हूँ, एक दो दिन में मैं आपको दो पहर में 12 बजे, मेक से टेस्ट कराऊँगा, पांचो सब्जेक्ट का, उसमें 15-15 कोशन हर सब्जे अपने तरफ से रिवीजन किया है, 100 से कम किसी के नंबर नहीं आए, सब अच्छे से पास हो गया, सब खुस है, ठीक है, तो आप सभी को एक थोड़ी से मैंने जानकारी दे दी, अगर आपको अच्छी लगे, ये बाते आपको अच्छी लगे, तो आप इनको फॉलो नहीं अच्छी लगे, तो जो आप कर रहे हैं, फिर से करने लगेगा, ऐसे वीडियो देखने लगेगा, कम नोटिफिकरसन आएगा, कब आयोग ने डेट निकाली, कब ट्वीट किया, कम मंतरी ने जीका, कम मंतरी ने बाल खीचे, ये सब वीडियो आप देख सबते हो, चल